दोस्तों नमस्कार, UjjwalLakshya यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम गणित का एक ऐसा सवाल लेकर आए हैं जो न केवल विद्यार्थी के लिए बल्कि दुकानदार और खरीदार सबके लिए उपयोगी है। देखिए क्या होता है, जैसे हम दुकान जाते हैं तो कोई भी सामान का कीमत पूछते हैं तो वो बता देते हैं, जैसे एक सौ बीस रुपये किलो बता दिया है ना, या तीन सौ पचास रुपये किलो बता दिया, या एक सौ अस्सी रुपये किलो बता दिया। तो जो कस्टमर होते हैं, जो ख़रीदार होते हैं, उसमें अधिकतर ऐसे होते हैं कि वो सौ रुपये का सामान मांगेंगे या पचास रुपये का सामान मांगेंगे, है ना। तो ऐसे स्थिति में ये समस्या है कि हम उसको यदि एक सौ बीस रुपये किलो है तो उसको हम सौ रुपये में कितना ग्राम दें, ठीक है। उसी प्रकार तीन सौ पचास रुपये किलो है तो पचास रुपये में उसको कितना ग्राम वस्तु दे। तो ये दुकानदार का एक सोच होता है कि कैसे हमको जल्दी से इसको हिसाब कर सकें। खरीदार क्या करता है, जैसे वो सामान खरीद रहा है तो हिसाब लगाते रहता है कि इसका कीमत कितना होगा, हम सौ रुपये में ले रहे हैं तो वास्तव में उतना सामान मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो ये काफ़ी उपयोगी गणित है, ठीक है। तो ऐसे ही एक वीडियो हमने बनाया था जिसको लगभग सवा लाख लोगों ने देखा है और उसमें कमेंट किया गया कि सर आपने जो तरीका बताया वो विद्यार्थियों के लिए है, हम तो दुकानदार और ख़रीदार हैं तो हम कैसे हिसाब लगाएंगे, हम तो वहाँ पर पेन कापी लेकर नहीं जाएंगे। तो सही बात है कि आप पेन कापी लेकर नहीं जाएंगे, तो हम आपको वही तरीका यहाँ पर बताने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए इसका गणितीय तरीका बताएंगे कि कैसे अगर परीक्षा में इस प्रकार से प्रश्न दे दिए तो कैसे हल करना है, ठीक है। उसके पश्चात इसी प्रश्न को हम कैलकुलेटर के माध्यम से हल करेंगे। अर्थात जब आप दुकान जाए तो आपके पास जो मोबाइल है जिसमें कैलकुलेटर रहता है उसके माध्यम से आप हिसाब लगा सकें। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, ध्यान से देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इन सभी को मिटा देता हूँ जो यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। वेट करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, इस प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न में क्या कहा गया है, यदि एक चौथाई किलोग्राम बादाम का मूल्य रुपये एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच अर्थात रुपये एक सौ पैंसठ दशमलव पचास पैसे है तो रुपये एक सौ पंचानवे में कितने ग्राम बादाम मिलेंगे। तो विद्यार्थियों ऐसे स्थिति में सबसे पहले देख लीजिए वस्तु की मात्रा, ठीक है, वस्तु की कीमत, ये दो चीज़ आप फोकस कीजिए। अब यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्न को पढ़ते हैं, क्या दिया है हमको, एक चौथाई किलोग्राम। तो एक चौथाई किलोग्राम क्या चीज़ है, वस्तु की मात्रा है। तो एक चौथाई अर्थात होता है एक बटा चार, एक बटा चार किलोग्राम, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। अब एक चौथाई किलोग्राम बादाम का मूल्य, तो ये जो बादाम का मूल्य है रुपये एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच, इसको आप यहाँ लिखिए एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच। ये कितने बादाम का कीमत है, एक बटा चार किलोग्राम का।
आगे क्या पूछा है, तो रुपये एक सौ पंचानवे में कितने ग्राम बादाम मिलेंगे। तो एक सौ पंचानवे क्या है, मूल्य है, कितने ग्राम का, यही हमको बताना है। तो रुपये एक सौ पंचानवे को आप कीमत के नीचे लिखिए, रुपये एक सौ पंचानवे, ठीक है। अब यहाँ पर पूछा गया है कितना ग्राम हमको मिलेगा, तो ये आपका फ्रेम होता है, ठीक है, ऐसे सवालों का फ्रेम होता है। और इसमें हमको देखना पड़ता है कि कौन सा सेक्शन को पूछा गया है। जैसे देख सकते हैं इसको दिया गया, इसको दिया गया है, ये भी दिया गया है, ये पूछा है, ठीक है। तो पूछा है, देख सकते हैं यहाँ पर ग्राम में है और दिया है किलोग्राम में, तो ऐसे कभी हिसाब मत कीजिएगा, इससे गड़बड़ होगा। दोनों का मात्रक एक रखिए, जैसे ये किलोग्राम है तो इसको भी किलोग्राम में बदलना होगा, यदि ये ग्राम में है तो इसको भी ग्राम में बदलना होगा। चूँकि हमको उत्तर ग्राम में चाहिए, क्यों यहाँ पर देख सकते हैं ग्राम में पूछा है, तो हम यहाँ पर किलोग्राम को सबसे पहले ग्राम में बदलेंगे। तो किलोग्राम को ग्राम में बदलने के लिए क्या करते हैं, एक हज़ार से गुणा करते हैं। तो यहाँ पर एक हज़ार से करेंगे क्योंकि एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार ग्राम होता है, तो इसे गुणा कर दीजिए तो चार एकम चार, यहाँ से कट जाएगा, दो सौ पचास आ जाएगा। तो दो सौ पचास ग्राम, ठीक है, दो सौ पचास ग्राम का कीमत जो है एक सौ पैंसठ रुपये है। तो एक सौ पंचानवे रुपये में कितना चाहिए, ये स्थिति हो गई। अब क्या करना, जो पूछा गया है इसको आपको राइट साइड रखना है, इस प्रकार से जमाना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, रुपये एक सौ पैंसठ में, एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच में दो सौ पचास ग्राम, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं हमने किस प्रकार से लिखा, एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच रुपये में दो सौ पचास ग्राम, अर्थात हमें एक रुपये से ज़्यादा का पता है। तो अब क्या करना, आप एक रुपये का पहले निकालना है, एक रुपये में कितना मिलेगा। तो दो सौ पचास बटे यहाँ पर जो रहेगा उसको आप भाग कर दीजिएगा एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच। अब बटे में देख सकते हैं जो हर में है संख्या है उसमें दशमलव है, तो इस दशमलव को आप हटा दीजिए, दशमलव हटा दीजिए इस प्रकार से। और दशमलव हटाने के पश्चात दशमलव के बाद जितने अंक थे उतना शून्य यहाँ पर लगा दीजिए, ठीक है, और ये ग्राम हो जाएगा, ठीक है, ये ग्राम हो जाएगा, ये रुपये हो जाएगा, ठीक। अब उसके पश्चात क्या बोल रहे हैं, हमें कितना पता करना है, एक सौ पंचानवे रुपये का। तो इतना लिखने के पश्चात क्या करना, एक सौ पंचानवे के लिए इसे जो है एक सौ पंचानवे से गुणा करना। अब ये रुपये और रुपये कट गया, अर्थात जो उत्तर आएगा वो ग्राम में आएगा, क्योंकि ऊपर रुपये था नीचे रुपये थे, कट गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको काटेंगे, तो थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ, ठीक है।
यहाँ पर देखेंगे ये 2500 है, ये 1625 है। पहले पाँच से काटते हैं क्योंकि दोनों पाँच के पहाड़ा में आएगा। पाँच तीय पंद्रह, उसके बाद हो जाएगा पाँच दूनी दस, पाँच पंचे पच्चीस, ये हो जाएगा कट के पाँच पंचे पच्चीस, पाँच सौ, ठीक है। फिर पाँच से कटेगा, पाँच छः का तीस, पाँच पंचे पच्चीस, ये हो जाएगा सौ। अब यहाँ पर सौ आ गया तो और मत कटाइए क्योंकि इससे सौ से गुणा करना आसान होता है। इधर से कटाते हैं तो पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह और चार और पाँच पैंतालीस, तो पाँच तियम पैंतालीस, तेरह एकम तेरह, तेरह तिया उनचालीस। यहाँ पर आया तीन, यहाँ पर आया सौ। इस प्रकार से सौ गुणा तीन, ठीक है, सौ गुणा तीन बराबर तीन सौ ग्राम जो है मिलेगा कितने में, एक सौ पंचानवे रुपये में, ठीक है। ये आपका उत्तर है। हमने क्या किया, ये फ्रेम में जमाया, उसके पश्चात जो पूछा है उसको राइट साइड किए और ये सब कार्य किए। ये हुआ विद्यार्थियों का तरीका। अब जो है दुकानदार का तरीका, तो दुकानदार के लिए क्या करेंगे आप, जो है इतना गुणा भाग तो नहीं करेंगे, है ना भाई, तो आप जो है कैलकुलेटर का यूज़ करेंगे। तो देखिए क्या करना, यहाँ पर क्या कहा गया है कि एक चौथाई किलोग्राम, तो एक चौथाई किलोग्राम अर्थात क्या होता है, एक पाव होता है, है ना भाई। तो एक पाव अर्थात 250 ग्राम। तो यहाँ पर 250 ग्राम का कीमत आपको पता है कितना है, एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच। तो यहाँ क्या करना है, सबसे पहले देख लेना कि सबसे पहले कैलकुलेटर ओपन करना। अब देखना कि 250 ग्राम का कीमत कितना है, एक सौ पैंसठ रुपया। तो सबसे पहले आप ऊपर में 250 ग्राम लिखेंगे, जितना ग्राम है उसका कीमत से भाग करेंगे उसको, जैसे एक सौ पैंसठ दशमलव पाँच है। अब कस्टमर जितने रुपया का खरीदना चाहता है उससे गुणा करेंगे, जैसे आप यहाँ पर एक सौ पंचानवे से गुणा करेंगे, आप देख सकते हैं कितना आया, 300 ग्राम आया। अब कोई वस्तु किलो में है, जैसे कि आ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ 350 रुपये किलो है वस्तु का कीमत, और 50 रुपये का खरीदना चाहता है, तो आप क्या करना, सबसे पहले 350 रुपये किलो है तो 1000 ग्राम अर्थात एक किलो का 1000 ग्राम होता है, 1000 को भाग करना वस्तु के कीमत से, जैसे एक किलो का 350 है तो 350 से भाग करेंगे, 100 रुपये किलो है तो 100 से भाग करेंगे, 300 रुपये किलो है तो 300 से भाग करेंगे। अब उसके पश्चात कस्टमर जितने रुपये का खरीदना चाहता है उसी से आप क्या करेंगे, गुणा करेंगे। तो गुणा जैसे यहाँ पर 50 रुपये है तो आप 50 से गुणा करेंगे, आप देखेंगे एक सौ बयालीस दशमलव आठ ग्राम, अर्थात लगभग उसको एक सौ तिरालीस ग्राम आपको देना पड़ेगा, एक सौ तिरालीस ग्राम या एक सौ चालीस ग्राम, ठीक है। आप जो राउंड फिगर में देते हैं कस्टमर को, इस प्रकार से आप दे सकते हैं। तो ये आपका तरीका होगा। जो कस्टमर है वो जैसे कहीं दुकान में गया और उनको बताया गया कि कुछ वस्तु जो है पचासी रुपये किलो है, जैसे दाल की कीमत पचासी रुपये है, उसको ख़रीदना है, पचास रुपये का दाल खरीदना है, तो वो कैसे करेंगे? सबसे पहले देखिए अपने कैलकुलेटर को ओपन करेंगे और एक हज़ार ग्राम का पहले लिखेंगे एक हज़ार ग्राम, उसको भाग करेंगे किससे, वस्तु का जो कीमत है किलो का, यहाँ पर पचासी है तो पचासी से भाग करें। अब उसके पश्चात वो कितने रुपए का खरीद रहे हैं तो गुणा करेंगे और पचास से गुणा कर दिए, ठीक है। तो इस प्रकार से पाँच सौ अट्ठासी ग्राम उसको मिलेगा। कितना मिलेगा? पाँच सौ अट्ठासी ग्राम। तो ये आप जो है ऐसा तरीका अपना करके हिसाब किताब कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए कितना उपयोगी रहा जरूर बताइएगा और UjjwalLakshya यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाइएगा। नमस्कार।